Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आया हूं यूपी जेल वार्डर के लिए। और ये जो आपके क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट उत्तर प्रदेश के जितने भी कवि हैं और उनसे संबंधित जन्मस्थली, तो वो क्वेश्चंस मैं आज की इस वीडियो में लेकर के आ रहा आया हूं। और जो इंपॉर्टेंट इनकी रचनाएं हैं तो वो भी क्विक रिवीजन के साथ हम एक एक बार फिर से देख लेंगे, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, जब एग्जाम क्रैक करने की हो बात तो अनअकैडमी आपके साथ, इसी उद्देश्य के साथ अनअकैडमी आप लोगों के लिए फ्री स्पेशल क्लास प्लान लेकर के आया है। इसमें आप अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म के अंदर जितनी भी स्पेशल क्लास चलाई जा रही होंगी उन सारी स्पेशल क्लासेस को आप एक्सेस कर सकेंगे केवल एक कोड के साथ। चूंकि आप सभी लोग जानते हैं मैं यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी को देखता हूं, तो मैंने पहले ही सिलेक्ट कर लिया है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको इस तीन डॉट पर क्लिक करना है जो कि आपके सामने है। यहाँ पर आकर के आपको फ्री स्पेशल लाइव या फ्री लाइव क्लासेस पे क्लिक करना है, जैसा कि मैं करता जा रहा हूँ। फिर यहाँ पर आप लोगों के लिए सारी फ्री स्पेशल क्लासेस यहाँ पर रखी गई हैं। आपको जैसे हिंदी सीखना है तो यहाँ पर मैंने हिंदी की क्लासेस पे टिक किया। यहाँ पर आपको कोड डालना है, कोड डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, अपने चैनल का नाम है Indian Study. बस जैसे ही आप इस कोड को फिल करेंगे तो ये जो है अनलॉक हो जाएगा। देख लीजिए आपके सामने ये अनलॉक हो चुका है। अब अनअकैडमी के यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी के अंतर्गत जितनी भी फ्री स्पेशल क्लास चलाई जा रही होंगी उन सभी को आप एक्सेस कर पाएंगे।
पहला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद में हुआ था? तो कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? झांसी में हुआ था, जहां पर मैं रहता हूं, तो यहीं पर इनका जन्म हुआ था मैथिली शरण गुप्त का। मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रीय कवि की उपाधि का श्रेय देने का श्रेय किसको जाता है? तो मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रीय कवि की जो उपाधि दी थी ये दी थी आपकी महात्मा गांधी ने। किसने दी थी? महात्मा गांधी ने दी थी। मैथिली शरण गुप्त की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? साकेत, यशोधरा, भारत भारती, ये जो है मैथिली शरण गुप्त की प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के प्रसिद्ध सूफी संत कबीरदास का जन्म स्थान उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद में हुआ था? तो ये हुआ था आपका वाराणसी में। कहां पर हुआ था इनका जन्म? वाराणसी में हुआ था। कबीरदास के गुरु कहे जाते हैं या गुरु हुआ करते थे कौन? तो कबीरदास के रामानंद। रामानंद जो है वो कबीरदास के गुरु हुआ करते थे। कौन? रामानंद। कौन हुआ करते थे? रामानंद जो है वो कबीरदास के गुरु हुआ करते थे। कबीरदास की प्रमुख रचना कौन सी है? तो कबीरदास की प्रमुख रचना है आपकी बीजक। बीजक जो है वो कबीरदास की प्रमुख रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के कीर्तन कीर्तनकार कवि सूरदास का आज जन्म स्थान क्या माना जाता है? तो यह है मथुरा के पास सीही नामक स्थान पर।
सूरदास के गुरु हुआ करते थे कौन? तो गुरु वल्लभाचार्य जो जे जो थे वो सूरदास के गुरु हुआ करते थे। कौन? गुरु वल्लभाचार्य। सूरदास की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? अच्छा, इनकी रचनाओं की एक खासियत है, आपको इसमें सूर सूर देखने को जरूर मिल जाएगा, जैसे सूर सागर, सूर सरावरी, साहित्य लहरी। तो इनकी रचनाएं याद करना कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, आसानी से आप याद कर सकते हैं। तो प्रमुख रचनाएं इनकी यही तीन है जो मैंने आपको बताई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपके सामने ये रहा कि अष्टछाप के आधार स्तंभ माने जाते हैं कौन? तो अष्टछाप के आधार स्तंभ माने जाते हैं सूरदास। सूरदास जो है वो अष्टछाप के आधार स्तंभ माने जाते हैं। तुलसीदास का जन्म स्थान कौन सा है? तो तुलसीदास का जन्म स्थान है चित्रकूट का राजापुर ग्राम। क्या? चित्रकूट का राजापुर ग्राम जो है ये तुलसीदास का जन्म स्थान है। क्या है? तुलसीदास का जन्म स्थान है चित्रकूट का राजापुर ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, तुलसीदास किस भक्ति के प्रवर्तक माने जाते हैं? तो तुलसीदास जो है राम भक्ति धारा के प्रवर्तक माने जाते हैं। किस भक्ति के? राम भक्ति धारा के प्रवर्तक माने जाते हैं तुलसीदास। तुलसीदास किस भक्ति के प्रवर्तक माने जाते हैं? राम भक्ति धारा। तुलसीदास के बचपन का क्या नाम था ये हमसे पूछा गया है। तो तुलसीदास के बचपन का नाम था रामबोला। रामबोला जो था वो तुलसीदास के बचपन का नाम था। तुलसीदास की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? रामचरितमानस, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये तो आपको पता होना चाहिए। कवितावली, दोहावली, गीतावली, ये सारी आपकी तुलसीदास जी की प्रमुख रचनाएं हैं। कौन कौन सी? रामचरितमानस, कवितावली, दोहावली, गीतावली, ये तुलसीदास की प्रमुख रचनाएं हैं। तुलसीदास के पिता का क्या नाम था? तो तुलसीदास के पिता का नाम था आत्माराम दुबे। क्या? आत्माराम दुबे जो था वो तुलसीदास के पिता का नाम था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कवि रैदास का जन्म स्थान क्या है, क्या माना जाता है? तो कवि रैदास का जन्म स्थान माना जाता है उत्तर प्रदेश का वाराणसी। क्या? उत्तर प्रदेश का वाराणसी ग्राम जो है वो कवि रैदास का जन्म स्थान माना जाता है। बानी नामक छंदों की रचना का श्रेय किसको जाता है? तो बानी नामक छंदों की रचना का श्रेय रैदास को जाता है। किसको जाता है बच्चों? रैदास को। रामदासी संप्रदाय की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? रामदासी संप्रदाय की स्थापना का श्रेय रैदास को जाता है। किसको? रैदास को। भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म एवं मृत्यु स्थल उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद है? तो यह उत्तर प्रदेश का वाराणसी जनपद। कौन सा? वाराणसी जनपद है उत्तर प्रदेश का। आधुनिक हिंदी साहित्य का पिता किसे कहते हैं? अगर हम बात करें आधुनिक हिंदी साहित्य के पिता के बारे में तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को आधुनिक हिंदी साहित्य का पिता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रमुख कृतियां या रचनाएं कौन कौन सी हैं? भारत दुर्दशा, बादशाह दर्पण, कश्मीर कुसुम, सत्य हरिश्चंद्र, चंद्रावली, अंधेर नगरी। कौन कौन सी? भारत दुर्दशा, बादशाह दर्पण, कुसुम, कश्मीर कुसुम, सत्य हरिश्चंद्र, चंद्रावली और अंधेरी नगरी, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
कलम का सिपाही कहे जाने वाले मुंशी प्रेमचंद्र का जन्म एवं मृत्यु स्थली उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद है? तो यह है आपका वाराणसी जनपद। कौन सा है? वाराणसी जनपद। मुंशी प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? तो मुंशी प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम है मंगलसूत्र। क्या है? मंगलसूत्र। हिंदी साहित्य में मुंशी प्रेमचंद्र की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी साहित्य में मुंशी प्रेमचंद्र की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? तो ये है आपकी गबन गोदान, सेवा सदन, वरदान, रंगभूमि और कर्मभूमि। जी हाँ दोस्तों, हिंदी साहित्य में मुंशी प्रेमचंद्र की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं? गबन, गोदान, सेवा सदन, वरदान, रंगभूमि और कर्मभूमि। ये बिल्कुल ऐसे की ऐसे ही याद कर लो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, ये ध्यान रखना। मोस्टली आपसे एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, तो इस, इसको बिल्कुल डिक्टो ऐसे याद कर लो जैसा कि मैंने आपसे बोला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हंस नामक पत्रिका का संपादक कौन थे? तो हंस नामक पत्रिका के जो संस्थापक थे वो कौन थे? वो थे आपके मुंशी प्रेमचंद। कौन थे दोस्तों? मुंशी प्रेमचंद्र जो थे वो हंस नामक पत्रिका के संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, छायावाद के चार प्रमुख आधार स्तंभों में से सुमित्रा नंदन पंत का जन्म कहाँ हुआ था या जन्म स्थान कौन सा है? तो ये था आपका कौसानी उत्तराखंड। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म स्थान क्या है? कौसानी उत्तराखंड। क्या है? कौसानी उत्तराखंड। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा आपकी एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चंस आपके सामने, सुमित्रा नंदन पंत की मृत्यु उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई? तो ये हुई आपकी कहाँ पर? इलाहाबाद प्रयागराज में। कहाँ पर हुई? इलाहाबाद प्रयागराज में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा। प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? तो प्रकृति का सुकुमार कवि जो है वो सुमित्रा नंदन पंत को कहा जाता है। किसको? सुमित्रा नंदन पंत को कहा जाता है प्रकृति का सुकुमार कवि। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमित्रा नंदन पंत की प्रमुख रचनाओं के नाम बताएं। सुमित्रा नंदन पंत की प्रमुख रचनाओं के नाम है चिदम्बरा, पल्लव, युगपद और वीणा। ये सुमित्रा नंदन पंत की प्रमुख रचनाएं हैं। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जन्मस्थली कौन सी है? तो देखो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जन्मस्थली है आपकी मोदनीपुर, पश्चिम बंगाल। मृत्यु स्थल की बात करें तो इलाहाबाद प्रयागराज। क्या है? इलाहाबाद प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की प्रमुख रचनाएं कौन सी है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की प्रमुख रचनाएं तुलसीदास, अनामिका, परिमल, अप्सरा। कौन कौन सी? तुलसीदास, अनामिका, परिमल, अप्सरा, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की प्रमुख रचनाएं हैं। बिल्कुल रट लो, ये समझ लो कि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये आपके लिए, समझ रहे हैं ना। महादेवी वर्मा का जन्म स्थान उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद है? तो वो है आपका फर्रुखाबाद। आधुनिक मीरा के उपनाम से किसे माना जाना जाता है? तो आधुनिक मीरा के उपनाम से महादेवी वर्मा को जाना जाता है। किसको? महादेवी वर्मा को जाना जाता है।
महादेवी वर्मा की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? महादेवी वर्मा की प्रमुख रचनाएं सांद गीत, यामा, स्मृति की रेखाएं, मेरा परिवार, नीरजा, निहार, क्षणदा, ये सारी महादेवी वर्मा की प्रमुख रचनाएं हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जय छायावाद का आधार स्तंभ किसको कहा जाता है? तो छायावाद का आधार स्तंभ जयशंकर प्रसाद को कहा जाता है। किसको? जयशंकर प्रसाद को। जयशंकर प्रसाद का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुआ? तो जयशंकर प्रसाद का जन्म उत्तर प्रदेश के वाराणसी जनपद में हुआ। कहाँ पर? वाराणसी जनपद में हुआ। जयशंकर प्रसाद की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? इरावती, तितली, कंकाल, द्रुम स्वामिनी और कामायनी, ये जयशंकर प्रसाद की प्रमुख रचनाएं हैं। Next question, doctor Harishchandra Rai, doctor Harivansh Rai Bachchan की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मधुशाला, मधुबाला, निशा निमंत्रण, मधुकलश, तेराहार और नील का निर्माण, ये डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन की प्रमुख रचनाएं हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रायबरेली के दौलतपुर गांव में किस महान साहित्यकार का जन्म हुआ था? तो ये हुआ था पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी का। किसका? पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी का। पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो ये पत-, सरस्वती पत्रिका का संपादन किया। किसका? सरस्वती पत्रिका का। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपके सामने है, पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रमुख रचनाएं बताइए। काव्य मंजूषा, हिंदी भाषा की उत्पत्ति, ये पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलिक मोहम्मद जायसी की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं? पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, ये मलिक मोहम्मद जायसी की प्रमुख रचनाएं हैं। पद्मावत जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। मलिक मोहम्मद जायसी की जन्मस्थली एवं मृत्यु स्थली कौन सी है? तो जन्मस्थली है आपकी रायबरेली, मृत्यु स्थली है आपकी अमेठी। मृत्यु स्थली क्या है? अमेठी। मलिक मोहम्मद जायसी किस धारा के कवि माने जाते हैं? तो मलिक मोहम्मद जायसी भक्ति धारा के कवि माने जाते हैं। किस धारा के? भक्ति धारा के कवि माने जाते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल को हिंदी साहित्य में किस रूप से जाना जाता है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल को हिंदी साहित्य में आलोचक के रूप में जाना जाता है। किस नाम से? आलोचक के रूप से जाना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुआ? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म उत्तर प्रदेश के बस्ती जनपद में हुआ। किस जनपद में? बस्ती जनपद में। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की प्रमुख रचनाएं चिंतामणि, त्रिवेणी, हिंदी साहित्य का इतिहास। ठीक है, मेरा बचपन नामक प्रसिद्ध कृति है किसकी? तो मेरा बचपन नामक कृति है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की। किसकी? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की। नेक्स्ट क्वेश्चंस और लास्ट क्वेश्चंस या सेकंड लास्ट क्वेश्चंस के आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुआ? तो ये बलिया में हुआ। और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्विवेदी हिंदी के किस युग के प्रवर्तक माने जाते हैं? तो ये आधुनिक युग के प्रवर्तक माने जाते हैं। किस युग के? आधुनिक युग के।
तो दोस्तों ये थे आपके 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कवर करवा दिए। ठीक है, अब मैं आपसे एक क्वेश्चंस पूछ रहा हूं जो कि मैं पढ़ा चुका हूं, अगर आपने ध्यान दिया हो वीडियो में तो आसानी से बता सकते हैं। कामायनी किस लेखक की रचना का नाम है? तो इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।